नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Abhishek YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में 2021 में जो चर्चा में रही हैं महिलाएं, उनसे रिलेटेड इस वीडियो में टॉप 50 प्लस क्वेश्चन पार्ट 1 और पार्ट 2 में मैं कंप्लीट कर पाऊंगा। ये जो वीडियो है ये जो है पार्ट 1 है, इसके बाद मैं पार्ट 2 आपको जल्द ही दे दूंगा। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको जरूर एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप के पूरा देखें और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप लोग यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1, सृष्टि गोस्वामी किस राज्य में एक दिन की मुख्यमंत्री बनी है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड। अगर बात की जाए इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए, ये हैं सृष्टि गोस्वामी। उत्तराखंड के हरिद्वार जिले के दौलतपुर गांव की सृष्टि गोस्वामी को 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस के मौके पर उन्हें उत्तराखंड की एक दिन की मुख्यमंत्री बनाया गया और ये उत्तराखंड की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी हैं। तो सृष्टि गोस्वामी को उत्तराखंड राज्य की एक दिन की मुख्यमंत्री बनाया गया। आप लोग फोटो देख लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2 जो है, हाल ही में किस राज्य की रेशमा मरियम रॉय सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष बनी है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा केरल। इनको आप लोग देख लीजिए फोटो में। केरल राज्य की 21 वर्ष की रेशमा मरियम रॉय जो हैं ये पठानम थिट्टा जिले के अरुणापुलम ग्राम पंचायत के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए, ये हैं रेशमा मरियम रॉय, ये केरल की जो है सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष बनी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, भारत के किस राज्य की अतिथि माहेश्वरी को एक दिन के लिए भारत ब्रिटिश उच्चायुक्त बनाई गई हैं? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा उत्तराखंड। यहाँ पे जो है अतिथि माहेश्वरी जो है उत्तराखंड राज्य से बिलोंग करती हैं। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। राजस्थान की 20 वर्षीय अतिथि माहेश्वरी हाल ही में एक दिन के लिए भारत की ब्रिटिश उच्चायुक्त बनी हैं। अगर बात की जाए ब्रिटिश हाई कमीशन की ओर से 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाने के लिए 2017 में हर साल प्रतियोगिता होती है। इस उच्चायुक्त दिवस प्रतियोगिता को जीतकर अतिथि जो माहेश्वरी हैं इन्होंने जो है ये मुकाम हासिल किया है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला फाइटर जेट पायलट कौन बनी है? तो ये बनी है भावना कांत। अगर बात की इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। फ्लाइट लेफ्टिनेंट भावना कांत 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस परेड के दौरान भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा बनने वाली पहली महिला फाइटर जेट पायलट बन गई हैं। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए, ये हैं भावना कांत, ये प्रथम महिला फाइटर जेट पायलट बनी हैं।
अगला जो क्वेश्चन है question number five, Miss International World 2021 का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी है डॉक्टर अक्षदा प्रभु। बात की जाए डॉक्टर अक्षदा प्रभु की फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। Doctor Akshata Prabhu Miss International World 2021 का एक विजेता के रूप में उभर कर आई हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में संपन्न एक पर्व कार्यक्रम में भारत ने पहली बार मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का खिताब जीता है। इनको आप लोग देख लीजिए, ये इनकी फ़ोटो है। ये मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड 2021 का खिताब इन्होंने जीता है और ये इसी के साथ जो है पहली भारतीय महिला बन गई हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, हिमा कोहली किस राज्य की हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो ये तेलंगाना हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी है। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। दिल्ली उच्च न्यायालय की वरिष्ठ न्यायाधीश जो हैं न्यायमूर्ति हिमा कोहली को तेलंगाना उच्च न्यायालय का नया मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। वह तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ के रूप में शपथ लेने वाली पहली महिला बनी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, राफेल उड़ाने वाली भारत की प्रथम महिला पायलट कौन बनी है? तो ये बनी है शुभांगी सिंह। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। भारतीय वायुसेना की फ्लाइट लेफ्टिनेंट शुभांगी सिंह देश के बाहुबली विमान राफेल को उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला बनी हैं। अगर बात की जाए इससे पहले इन्होंने जो है मिग 21 को उड़ाने का भी गौरव हासिल किया था। अगर बात की जाए फ्लाइट लेफ्टिनेंट जो हैं, ये जो हैं शुभांगी सिंह, ये बनारस की रहने वाली हैं। वह जल्द अम्बाला में 17 गोल्ड एरो स्क्वाड्रन दल की शामिल होंगी। तो इनको आप याद रखिए, राफेल उड़ाने वाली प्रथम महिला जो हैं ये हैं कौन? शुभांगी सिंह। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है ये है विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री बनने वाली सना मारिन किस देश की हैं? तो ये हैं फिनलैंड की। तो विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री बनने वाली जो हैं ये सना मारिन जो हैं ये फिनलैंड देश की हैं। तो ये हैं फिनलैंड की जो है सबसे युवा प्रधानमंत्री सना मारिन। फिनलैंड यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है। फिनलैंड की राजधानी जो है हेलसिंकी है और इसके प्रधानमंत्री जो हैं ये सबसे युवा बनी हैं सना मारिन हैं। और राष्ट्रपति जो हैं साउली निनिस्तो हैं और फिनलैंड की जो मुद्रा है ये यूरो है, आप लोग देख लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी कौन बनी है? तो ये बनी है बिनी महाजन। अगर बात की जाए बिनी महाजन जो हैं पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी हैं। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी करण अवतार सिंह को अगले महीने उनकी सेवानिवृत्ति से ठीक पहले जो है पद मुक्त कर दिया गया और बिनी महाजन को मुख्य सचिव का पदभार सौंप दिया गया है। तो इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए, ये हैं बिनी महाजन, ये पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू की दोबारा अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बनी है रेखा शर्मा। रेखा शर्मा जो है दोबारा राष्ट्रीय महिला आयोग की जो है अध्यक्ष बनी है।
केंद्र सरकार ने रेखा शर्मा को राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष के रूप में तीन साल तीन साल के एक और कार्यकाल के लिए नामित किया है। अगर बात की जाए उनका कार्यकाल जो है सात अगस्त 2021 से इनको दो दोबारा से इनका कार्यकाल शुरू हो गया है तीन साल के लिए। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, देश की सबसे युवा मेयर बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो देश की सबसे युवा मेयर बनने वाली पहली महिला जो हैं ये आर्या राजेंद्र हैं। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। आर्या राजेंद्र जो हैं केरल के तिरुवनंतपुरम की अगली मेयर न केवल केरल की बल्कि पूरे देश की सबसे युवा मेयर बनी हैं। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम ने 21 वर्ष की आर्या राजेंद्र पर इस अहम पद के लिए भरोसा जताया। आर्या राजेंद्र तिरुवनंतपुरम की पहली जो है अगली मेयर बनेंगी और ये पहली भारतीय महिला हैं जो कि किसी देश की सबसे युवा मेयर बनने वाली हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? तो ये हैं जोया अग्रवाल। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। एयर इंडिया की पायलट कैप्टन जोया अग्रवाल को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। अगर बात की जाए संयुक्त राष्ट्र की तो यूनाइटेड नेशंस इसका फुल फॉर्म होता है। अगर बात की जाए इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई। संयुक्त राष्ट्र की मुख्यालय जो है न्यूयॉर्क अमेरिका में है। इसके जो महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस हैं और सदस्य देश जो हैं संयुक्त राष्ट्र में ये हैं एक सौ तिरानवे। इसकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। ये जो है संयुक्त राष्ट्र है और ये जो हैं ये कैप्टन जो हैं जोया अग्रवाल हैं। इनको जो है संयुक्त राष्ट्र में जो है महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी कौन बनी है? तो इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी जो बनी है ये बनी है नुपुर कुल श्रेष्ठ। अगर बात की जाए इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। अगर बात की जाए नुपुर कुल श्रेष्ठ की, भारतीय तटरक्षक बल की उप महानिरीक्षक डीआईजी पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला बन गई हैं। भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना जो है 8 अगस्त 1978 को हुई। इसका जो मुख्यालय है नई दिल्ली में है। इसके महानिदेशक जो हैं अभी हाल ही में बने हैं Birendra Singh Pathania, Indian coast guard के महानिदेशक बने हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, मीनाक्षी वर्मा को किस राज्य में एक दिन के लिए गृह मंत्री बनाया गया? तो ये है मध्य प्रदेश राज्य की जो एक दिन की गृह मंत्री हैं ये मीनाक्षी वर्मा हैं। इनको आप लोग फोटो में देख लीजिए। तो महिला सिपाही मीनाक्षी वर्मा को मध्य प्रदेश के एक दिन के गृह मंत्री बनाया गया है। महिला महिला सिपाही मीनाक्षी वर्मा जो हैं गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के निवास कार्यालय पर सुरक्षा व्यवस्था में तैनात हैं। उन्हें जो है गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने अपनी सीट पर बिठाया है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 जो है, जो नजला बोडेन रोमधने किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं? तो ये बनी है ट्यूनीशिया की। तो ट्यूनीशिया की जो सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है नजला बोडेम रोंधने, तो इनका जो है ये है ट्यूनीशिया देश का राष्ट्रीय फ्लैग जो है। अगर बात की जाए ट्यूनीशिया जो है उत्तरी अफ्रीका महाद्वीप में एक अरब राष्ट्र है। अगर इसकी बात की जाए राजधानी की, टूनिस इसकी राजधानी है। राष्ट्रपति जो हैं ये हैं कैद सैयद। प्रधानमंत्री जो बनी हैं अभी हाल ही में बनी हैं, ये पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं नजला बोडेम रोंधने। और मुद्रा जो है ट्यूनीशिया की ये दीनार है। राष्ट्रीय फ्लैग जो है आप लोग देख लीजिए, राष्ट्रीय ध्वज। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 जो है, काजा कलास किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो ये बनी है एस्टोनिया की। तो एस्टोनिया का आप लोग फ्लैग देख लीजिए। अगर बात की जाए एस्टोनिया, तो एस्टोनिया आधिकारिक तौर पर एस्टोनिया गणतंत्र उत्तरी यूरोप के बाल्टिक सागर जो है इसके क्षेत्र में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी जो है ताल्लिन इसकी राजधानी है। राष्ट्रपति जो हैं ये हैं तोमास हेंडरलिक इल्वेस और प्रधानमंत्री जो हैं काजा कलास हैं। ये पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है एस्टोनिया की, तो आप लोग इनको याद रखिएगा। मुद्रा जो है यूरो है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 जो है, children peace image of the year global peace photo award 2021 जीतने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो ये बनी है आराध्या अरविंद शंकर। तो इनको आप लोग फोटो में देख लीजिए, ये जो है आराध्या अरविंद शंकर हैं। बेंगलुरु की 7 वर्षीय आराध्या अरविंद शंकर को प्रतिष्ठित ग्लोबल पीस फोटो अवार्ड में चिल्ड्रन कैटेगरी में peace image of the year के पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया है। इनको आप लोग फोटो में देख सकते हैं, ये 7 वर्ष की हैं आराध्या अरविंद शंकर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 जो है, अटलांटिक महासागर को पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? तो ये बनी है जैस्मिन हैरिसन। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। इंग्लैंड की एक ब्रिटिश महिला जैस्मिन हैरिसन अटलांटिक महासागर को अकेले पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई हैं। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए, ये हैं जैस्मिन हैरिसन। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 जो है, भारत में भारत में युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो ये बनी है मिंटी अग्रवाल। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। वायुसेना दिवस के मौके पर अंबाला में मिंटी अग्रवाल युद्ध सेवा मेडल पाकर इतिहास रच दिया है। अपनी बहादुरी और समझदारी के बदौलत बालाकोट एयर स्ट्राइक में अभिनंदन के संग एफ सिक्सटीन गिराने के साथ साथ अहम भूमिका निभाने के लिए यह पुरस्कार इनको दिया गया है। ये है अभिनंदन।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, दुनिया की पहली महिला जिन्होंने समुद्र में सबसे गहरे स्थल चैलेंजर डीप की सतह पर पहुंचने का रिकॉर्ड बनाया है, तो ये हैं कैथरीन सुलिवान। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। अगर बात की जाए जो कैथरीन सुलिवान हैं, एक अमेरिकी भूविज्ञानी और नासा के पूर्व अंतरिक्ष यात्री हैं। तीन अंतरिक्ष शटल मिशनों में एक चालक दल की सदस्य हैं। अगर बात की जाए इन्होंने जो है 11 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को अंतरिक्ष में चलने वाली पहली महिला का खिताब भी इनके नाम है। 7 जून 2020 को वह मारियाना ट्रेंच में चैलेंजर डीप में सबसे गहरे हिस्से में गोत लगाने वाली पहली महिला बन गई हैं। तो इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन 21, अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन 21, पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बनी है हर्षवंती बिष्ट। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। उत्तराखंड की प्रसिद्ध जो पर्वतारोही हर्षवंती बिष्ट हैं, इन्होंने जो है भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की जो है पहली महिला अध्यक्ष चुने जाने का गौरव प्राप्त किया है। जो जिसकी स्थापना जो है ये पर्वतारोहण फाउंडेशन की स्थापना जो है उन्नीस सौ सत्तावन में हुई। इसका जो मुख्यालय है ये है नई दिल्ली में। ये हैं हर्षवंती बिष्ट, इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। ये पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष बनी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 जो है pink ball women test cricket 2021 में शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी है स्मृति मंधाना। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे ऐतिहासिक डे नाइट टेस्ट मैच में के दूसरे दिन स्मृति मंधाना ने कमाल की पारी खेली है। भारतीय सलामी बल्लेबाज जो स्मृति मंधाना ने जो टीम के लिए 127 रनों की पारी खेलकर एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। यह जो है पिंक बॉल टेस्ट मैच में शतक जड़ने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी है स्मृति मंधाना। इनको आप लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 जो है राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड एनएसआईसी की पहली महिला अध्यक्ष सह प्रबंधक निदेशक सीएमडी कौन बनी है? तो ये बनी है अलका नागिया। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। अलका नागिया जो है, अलका नागिया अरोड़ा इनका पूरा नाम है। ये राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड जो है एनएसआईसी के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक सीएमडी के रूप में नियुक्त की गई हैं। अगर बात की जाए राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड की एनएसआईसी की, तो इसकी स्थापना जो है 1955 में हुई है और ये जो है एक मिनी, मिनी रत्न कंपनी है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 जो है अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कौन बनी है? तो ये बनी है कमला हैरिस। इनकी फ़ोटो आप लोग देख लीजिए। ये हैं वर्तमान में अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति। अगर बात की जाए तमिल मूल की भारतीय अमेरिकन जो माँ की बेटी हैं कमला हैरिस, इन्होंने जो है बुधवार को इतिहास रच दिया है। वह दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी हैं।
संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी जो है वॉशिंगटन डीसी है और मुद्रा जो है अमेरिकी डॉलर है। राष्ट्रपति जो हैं जो बाइडन हैं और उपराष्ट्रपति जो हैं कमला हैरिस हैं। अगले जो क्वेश्चन है क्वेश्चन 25 जो है, देश के चौथे सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर कौन बनी है? तो ये बनी है ओइनम बेमवेम देवी। इनको आप लोग देख लीजिए, ये हैं ओइनम बेमवेम देवी। अगर बात की जाए भारतीय फुटबॉल की, जो दुर्गा के नाम से प्रसिद्ध ओइनम बेमवेम देवी पद्मश्री पाने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर बनी हैं और ओवरऑल ये सातवीं फुटबॉलर बनी हैं, मतलब पुरुषों को मिलाकर ये सातवीं हैं। अगर बात की जाए महिलाओं में, ये पहली हैं जिनको सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान, जो कि भारत का चौथा सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान है पद्मश्री, इनको इससे नवाजा गया। तो आप लोग याद रखिएगा। थैंक यू friends, इस वीडियो में मैंने 25 क्वेश्चन कवर किए हैं फुल्ली डिटेल से। इसी तरह मैं आपको 25 प्लस क्वेश्चन आपको पार्ट टू में मैं करवाऊंगा, जो कि आपको जल्द ही दे दूंगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो आप लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।